अलो दोस्तों जब आप गन्ना calendar प्रिंट करने के लिए प्रिंट करते होंगे तो कुछ इस ठायप का इंटरफेस सो होता है तो इस problem को कैसे solve करते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Simply आपको right click करना है Right click करने के बदंश्पेक्ट पर click करना है आई प्रेस करने से फिर से ये पैनल ओपन हो जाएगा अब कंट्रोल एफ फाइंड करने के लिए कंट्रोल एफ की प्रेस करेंगा और यहां पे कलेंडर लिखेंगे calendar type करने के बाद आपको interface कर देना है interface कर देने के बाद अब आपको दुसरे वाले calendar पर right click कर ना है और edit HTML पर click कर देना है click करने के बाद आपको हलका सा नीचे scroll करना है scroll करते रहिए करते रहिए एक option मिलेगा height 300 pixel इस पर click करना है हलका सा इधर उपर करते हैं अब हमें इसको delete करना है height 300 pixel or overflow scroll को इसे हमें delete करना है slate करने के बाद आपको इसे delete की press कर देनी है फिर आपको left click करना है फिर इसे close कर देना है close करने के बाद आपको calendar पे जाना है गर्ना calendar फिर आपको Ctrl P से print command देनी है प्रिंट कमांड देने के बाद देखिया हमारा गन्ना कलेंडर प्रिंट होने के लिए रेडी हो चुका है अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के पास सेयर करें